राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की हमारी कहानी का नाम है मतलबी ननद। बेटी को विदा क्या कर देते हैं, माँ भाई तो आंख मूंद लेते हैं। पर मैं सोचती थी मेरा परिवार इन बातों से ऊपर सोचता है और वो हर मुश्किल में मेरे साथ रहेगा, पर नहीं, मेरी वो सोच ही गलत थी। अब देखो मेरी माँ आराम से वहाँ बेटे बहू का सुख ले रही है। कभी ये नहीं सोचती कि हो सकता है उसका थोड़ा वक्त उसकी बेटी के भी काम आ सकता है। हमसे तो अच्छी तुम्हारी माँ है श्रुति, कम से कम दो चार दिन के लिए जब माँ कहीं घूमने जाती है तो तुम्हारी माँ तुम्हारी मदद के लिए आ जाती है। रेखा अपनी भाभी श्रुति से फोन पर कहती है। श्रुति बोली, क्या बात है दीदी, आज आपका मूड बहुत उखड़ा उखड़ा है और आप मम्मी जी से बहुत नाराज लग रही है। सच कहूँ तो मेरी माँ से ज़्यादा मुझे मम्मी जी पर भरोसा रहता है। मेरी माँ तो चार दिन के लिए मेरे पास आती है और दो दिन में ही उब कर वापस जाना चाहती है। मम्मी जी ना होती तो ना जाने मैं इस घर को और अपनी जिम्मेदारियों को कैसे संभालती। एक बात कहूँ दीदी, अब मम्मी जी से उतना काम भी नहीं हो पाता है, बस अपने नित्य काम करके पूजा पाठ कर लेती हैं, यही बहुत है। और कितने दिन काम करेंगी वो, और अब उनके आराम करने का समय आ गया है। वैसे आप उनसे क्यों नाराज है, ये तो बताया ही नहीं। रेखा बोली, ये अच्छा है श्रुति, जब माँ के शरीर में ताकत थी तो तुम लोगों ने उनके शरीर का पूरा फायदा उठाया और अब मैं कह रही हूँ कि मुझे उनकी मदद चाहिए तो तुम बहाने बना रही हो। मुझे ये बात बता रही हो कि मेरी माँ अब मेरी मदद करने लायक नहीं है। श्रुति बोली, नहीं नहीं दीदी, मेरे कहने का ये मतलब नहीं था। मैं तो ये कह रही हूँ कि शुरुआत में उन्होंने मेरी बहुत मदद की है, पर अब उनके आराम करने के दिन आए हैं, तो बस मैं चाहती हूँ कि वो आराम करे और अगर वो आपकी मदद के लिए जाना चाहती है तो मैं भला कौन होती हूँ उन्हें रोकने वाली। वैसे भी एक माँ को उसकी बेटी से मिलने से कौन रोक सकता है, और हमसे पहले उन पर आपका अधिकार बनता है। ननद भाभी बातें कर ही रही थी कि तभी श्रुति का पति विकास आता है और कहता है, श्रुति किससे बात कर रही हो तुम और किसका किस पर अधिकार बनता है। श्रुति ने फोन विकास को पकड़ा दिया। विकास बोला, हाँ दीदी बोलिए, क्या हाल चाल है। रेखा बोली, हाल चाल अगर तुम लोग चाहो तभी ठीक रह सकता है और तुम्हें भी क्या कह सकती हूँ, तुम तो छोटे हो, माँ को भी अब मेरी चिंता नहीं है। विकास हंसते हुए बोला, क्या बात है दीदी, हमसे कोई गलती हुई है क्या? और आप माँ से क्यों नाराज हो? अरे आप तो उनकी लाडली बेटी हो। रेखा बोली, बस बस रहने दो, अगर मैं लाडली हूँ तो क्या मेरी मदद के लिए वो कुछ समय यहाँ नहीं आ सकती थी? कितना मुश्किल होता है बढ़ती लड़की को संभालना, किसी अजनबी पर उसकी जिम्मेदारी देना और ऑफिस जाना, तुम नहीं समझोगे। अरे वहाँ माँ ने सब कुछ संभाल कर बसा बसाया घर जो श्रुति को दे दिया है। विकास बोला, नहीं दीदी, ऐसी बात नहीं है, आप तो जानती है आपकी बेटी मनीषा अकेली है, पर श्रुति को जुड़वा बच्चे हुए थे। सोचिए उन दोनों को एक साथ संभालने में कितनी दिक्कत होती थी, पर फिर भी श्रुति माँ के आराम का हमेशा ख्याल रखती थी और अभी भी हमसे ज़्यादा वो बच्चों को अकेले ही संभालती है। खैर लीजिए, माँ भी आ गई है, आप उन्हीं से बात कर लीजिए। रेखा के पिता ने बड़े धूमधाम से रेखा की शादी की। फिर दो साल बाद बेटे विकास की भी शादी हुई। सब कुछ अच्छा ही चल रहा था कि उसी दौरान रेखा के पिता की मृत्यु हो गई। तब अपना हिस्सा लेने रेखा जरूर आई थी। फिर उसके बाद उसे मायके के लिए वक्त नहीं मिलता था। कुछ वक्त बाद रेखा जब मां बनने वाली थी तो उसने अपनी मां सुनंदा जी को अपने पास बुलाया और मां होने के नाते सुनंदा जी ने अपना हर फर्ज निभाया। समय बीता, रेखा ने बेटी को जन्म दिया। फिर करीब आठ महीने तक सुनंदा जी ने वहीं रहकर बच्ची को संभाला। उसके साथ वापस बेटे बहू के पास आ गई, क्योंकि इधर उनकी बहू श्रुति भी मां बनने वाली थी। अब सबके बच्चे बड़े हो रहे थे तो सुनंदा जी भी बेटे बहू के पास आराम से रह रही है। पर आज ऐसे कैसे अचानक से रेखा को अपनी मां की जरूरत महसूस हुई। सुनंदा जी बोली, हाँ रेखा बेटा, कैसी हो? मनीषा कैसी है? अब तो वो बहुत बड़ी हो गई होगी। इस बार गर्मी की छुट्टियों में तुम लोग यहाँ क्यों नहीं आ जाते? पिछली बार भी तुम यहाँ नहीं आई थी। तो रेखा बोली, माँ अगर मुझसे और मनीषा से मिलने की इतनी ही इच्छा होती है तो आप कभी दिल्ली क्यों नहीं आ जाती है? आपको तो बस अपने बेटे बहू और पोता पोती से ही मतलब है। सुनंदा जी हंसकर बोली, ऐसी बात नहीं है बेटा, माँ के लिए तो उसके सभी बच्चे।
एक समान होते हैं, पर क्या बात है, तुम इतनी परेशान क्यों हो? रेखा बोली, माँ मुझे एक हफ्ते के लिए ऑफिस के काम से बाहर जाना है और आप अपने दामाद को तो जानती हैं, वो रात में बहुत लेट से घर आते हैं। फिर ऐसे में मैं मनीषा को आया के भरोसे कैसे छोड़ के जा सकती हूँ। अब मनीषा बड़ी हो रही है, अगर आप कुछ समय के लिए यहाँ आकर रहती तो मेरी मदद हो जाती। सुनंदा जी ने बेटे बहू की तरफ देखा तो श्रुति ने धीरे से कहा, मम्मी जी आप यहाँ की चिंता मत कीजिए, अगर आपकी जाने की इच्छा है तो आप दीदी के पास हो आइए। सुनंदा जी एक पल को रुकी और बोली, ठीक है रेखा, मैं कुछ रोज के लिए वहाँ आ जाऊंगी। रेखा खुश हो गई और कुछ रोज बाद सुनंदा जी अपनी बेटी के पास चली गई। एक दो दिन तो सब कुछ ठीक रहा, लेकिन फिर रेखा सुनंदा जी पर घर की पूरी जिम्मेदारी छोड़कर ऑफिस के काम से बाहर चली गई। पर यहाँ के हालात देखकर सुनंदा जी हैरान थी। अभी मनीषा मुश्किल से बारह साल की हुई थी, पर वो किसी का कहना नहीं मानती थी। उसे कुछ समझाने पर वो कहती, नानी आप तो बूढ़ी हो गई हो, आपको ये सब बातें समझ नहीं आएगी, आप बस अपने काम से मतलब रखिए। सुनंदा जी के बच्चों ने आज तक कभी उनसे ऊंची आवाज़ में बात तक नहीं की थी और आज उनकी नातिन जिसे उन्होंने अपने हाथों से पाला था वो उनसे बदतमीजी से बात कर रही थी। फिर भी उन्होंने बच्चा समझकर उसकी बातों को नज़रअंदाज किया। करीब एक हफ्ते का कहकर पंद्रह दिन बाद रेखा घूम फिरकर वापस लौटी। वो घर आते ही बोली, माँ एक हफ्ते के बाद काम तो खत्म हो गया था, पर ऑफिस वालों ने घूमने का प्रोग्राम बना लिया था। अच्छा हुआ आप यहाँ हैं, इसीलिए मैं घूमकर आ गई, वरना मुझे कहाँ मौका मिलता है। सुनंदा जी बोली, रेखा तुमने मनीषा की परवरिश में लगता है बहुत ढिलाई कर दी है। वो रात के ग्यारह बजे तक फोन पर बातें करती है, घर का खाना नहीं खाती है, बाहर से खाना ऑर्डर करती है। ये सब स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है बेटा। रेखा बोली, क्या माँ, घर में आई नहीं कि आप शिकायत की टोकरी लेकर बैठ गई। उधर से मनीषा आई और बोली, मम्मी आप तो कहती थी कि आपकी माँ बहुत एडवांस है, पर ये तो बहुत पुराने ख्यालों की है।
इससे अच्छा तो वो आया थी जो खाना खाकर चुपचाप टीवी देखती रहती थी, पर ये तो बहुत टोकती है। ना जाने मामा मामी और शुभम श्वेता इनको कैसे बर्दाश्त करते हैं। अगर इनका काम यहाँ खत्म हो गया हो तो इनको वापस भेज दीजिए। रेखा झट से बोली, मनीषा नानी से ऐसे बात नहीं करते हैं, चलो जाओ अपने कमरे में। माँ आप इसकी बातों पर ध्यान मत दो, बच्ची है अभी, मैंने इसे अकेले ही पाला है और घर में अकेली रहती है तो थोड़ी चिड़चिड़ी हो गई है। माँ बड़ी जोरों की भूख लगी है, खाना गरम कर दो, तब तक मैं कपड़े बदल कर आती हूँ। जैसे ही सब खाने की टेबल पर बैठे, रेखा बोली, माँ सच में आप बूढ़ी हो गई है, आपके हाथों में वो अब स्वाद नहीं है, कितना फीका खाना बना है। मनीषा तुम मेरे लिए एक पिज़्ज़ा ऑर्डर कर दो। माँ ये खाना आप ही खा लीजिए और बच जाए तो फ्रिज में रख दीजिएगा, कल खा लीजिएगा। इतना कहकर रेखा और मनीषा अपना अपना फोन लेकर अपने कमरे में चली गई। बेचारी सुनंदा जी की आंखें भर आई कि लोग कहते हैं माँ का दर्द एक बेटी ही समझ सकती है, पर यहाँ तो बुढ़ापे में भी माँ बेटी और नातिन की परेशानी समझने की कोशिश में लगी है, पर उन्हें बूढ़ी नानी और माँ का कोई ख्याल नहीं है। समय बीतता गया जो सुनंदा जी का मन अपने घर में मुस्कुराते थकती नहीं थी। यहाँ एक कोने में अकेली समय काटती थी। एक दिन श्रुति का फोन आया। बहू की आवाज़ सुनते ही सुनंदा जी बच्चों की तरह फफक कर रोने लगी और बोली, श्रुति अब यहाँ शायद किसी को भी मेरी जरूरत नहीं है, हो सके तो विकास को भेज दो, वो मुझे वापस ले जाए। श्रुति को एक पल नहीं लगा सब समझने में और उसने तुरंत विकास को सारी जानकारी दी और अगले ही दिन विकास ने टिकट करवाई और पहुंच गया मां को लेने। अचानक से विकास को देखकर रेखा बोली, क्या बात है भाई, अभी तो मुश्किल से तीन महीने ही हुए हैं और तुम माँ को लेने भी आ गए। विकास बोला, हाँ दीदी, वो माँ का मेडिकल ड्यू हो रहा था, उनका पूरा चेकअप भी तो करवाना है और दिल्ली में इलाज कितना महंगा है, तो मैंने सोचा आपका खर्च हो उससे अच्छा है मैं माँ को ले जाकर सब टेस्ट करवा दूँ। तभी मनीषा वहाँ आई और बोली, हाँ हाँ मामा जी, ले जाइए नानी को, वैसे भी यहाँ रहकर ये बस टेंशन ही देती है, किसी के कुछ काम तो आती नहीं। भांजी की बात सुनकर विकास हैरान था। विकास रेखा से बोला, दीदी जीवन में पैसा ही सब कुछ नहीं होता है।
जब मन में लालच आ जाता है तो हर रिश्ता बेमानी हो जाता है। आज आपकी बेटी आपकी माँ की इज्जत नहीं कर पा रही है, क्या भविष्य में वो आपकी इज्जत कर पाएगी? तो बेहतर होगा मैं माँ को ले जाऊँ। जब आपकी इच्छा होगी माँ से मिलने की तो आप आ जाइएगा। उसी शाम विकास सुनंदा जी को वापस लेके आ गया। घर जाकर सुनंदा जी ने चैन की सांस ली और पोते पोती के साथ खुशी खुशी रहने लगी। बेटी के घर पर सुनंदा जी के साथ जो व्यवहार हुआ था उसकी टीस कहीं ना कहीं उनके अंदर आज भी दर्द दे रही थी। एक रात अचानक सुनंदा जी की तबीयत खराब हुई और उनके शरीर का एक हिस्सा लकवे से ग्रसित हो गया। कुछ समय तो सब कुछ ठीक ठाक चलता रहा। इसी बीच श्रुति की तबीयत भी खराब हो रही थी तो एक दिन विकास ने रेखा को फोन किया, दीदी माँ की तबीयत बहुत खराब है, अगर आप कुछ दिन के लिए आ जाती तो अच्छा होता। रेखा बोली, क्या हुआ है माँ को? विकास बोला, आप तो जानती है, बताया था ना आपको कि माँ के शरीर का एक हिस्सा अब काम नहीं करता, वो बेड पर ही है एक महीने से। बेचारी श्रुति दिन रात अकेले ही उनकी सेवा कर रही है, लेकिन उसकी तबीयत भी अब ठीक नहीं है। माँ अक्सर उस पर नाराज हो जाती है। आप आ जाती तो शायद माँ का गुस्सा थोड़ा कम हो जाता। ना जाने क्या हुआ है माँ को, पहले तो वो कभी ऐसा नहीं करती थी, वो आपकी बात मानती है। तो रेखा बोली, तुमने माँ को डॉक्टर को दिखाया क्यों नहीं? विकास बोला, दिखाया था दीदी, पर डॉक्टर कह रहे हैं अब इन्हें अस्पताल में रखने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ज़्यादा दिन अब इनके पास बचे नहीं है। इतना कहते कहते विकास रोने लगा। रेखा बोली, तुझे तो पता है ना मैं नौकरी करती हूँ, ऊपर से दिवाली का टाइम आ रहा है, बहुत काम होता है घर में और दफ्तर में भी छुट्टी नहीं मिलती। तुम ऐसा क्यों नहीं करते हो, माँ को किसी सरकारी अस्पताल में एडमिट करवा दो, पैसा भी कम लगेगा और तुम लोगों को भी आराम मिल जाएगा। विकास अपनी बहन की बात सुन अवाक सा रह गया और बोला, दीदी अगर वो आपका घर है तो जब हमारे घर का बंटवारा हो रहा था तो आप हिस्सा मांगने यहाँ क्यों आई थी? और जब माँ हमारे बच्चों की देखभाल कर रही थी तब आपने मनीषा की देखभाल के लिए माँ को वहाँ क्यों बुलाया था? हर चीज में आपने अपना बराबर का हिस्सा लिया, अब वही माँ जिसने आपको सब कुछ दिया, अपनी बहू और आप में कभी फर्क नहीं किया। सिर्फ आपके कहने पर मैंने माँ को आपके पास भेज दिया था, पर माँ के साथ वहाँ कैसा व्यवहार हुआ ये मैं भी जानता हूँ। अब जब उनका सब कुछ आप ले चुकी हो तो आप माँ के लिए कुछ समय भी नहीं निकाल सकती। अरे मैं कौन सा आपको माँ के लिए पैसे खर्च करने के लिए कह रहा हूँ जो आपको नानी याद आ रही है। आप तो माँ की सेवा भी नहीं करना चाह रही हो। आपको पता है ना, मेरी साली की शादी में दस दिन बचे हैं। वो लोग बार बार हमें बुला रहे हैं, पर श्रुति माँ की ऐसी हालत देखकर वहाँ जाना नहीं चाहती है। आप भी तो सोचिए, उसकी भी तो इच्छा होती होगी कि वो अपने मायके जाए। रेखा बोली, तो इसमें क्या है? अरे तुम लोग किसी आया को वहाँ छोड़कर शादी अटेंड करके आ जाओ। विकास बोला, दीदी आप कैसी बात कर रही हो? अगर हम लोग उधर गए और कहीं पीछे से माँ को कुछ हो गया तो लोग क्या कहेंगे? याद है आपको, आप अपने ससुर जी को हाई बीपी में अकेला छोड़कर पापा के गुजरने के बाद हिस्सा लेने के लिए यहाँ दौड़ी चली आई थी। बेचारे चल बसे थे ना आपके ससुर जी। रहने दीजिए दीदी, आप दिवाली मनाइए, ये सब तो चलता ही रहेगा, पर मैं अपनी माँ को सरकारी अस्पताल के बेड पर मरने के लिए नहीं छोड़ूंगा। रेखा बोली, विकास तुम ज़्यादा ही नहीं बोल रहे हो। तुम्हें क्या लगता है तुम ज़्यादा पैसे वाले हो गए हो और फिर तुम्हारा और श्रुति का फर्ज बनता है कि माँ की सेवा करो। मैं तो वैसे भी अब पराई हूँ। विकास बोला, ठीक है दीदी, जब आप खुद ही कह रही हैं कि आप पराई है तो इतना याद रखिएगा कि इस घर में अब आपके लिए कोई जगह नहीं है। और हाँ, आज एक बात आपसे कहता हूँ, माँ की इस हालत की जिम्मेदार कहीं ना कहीं आप है, क्योंकि जब से माँ वहाँ से आई है तभी से उनकी तबीयत बिगड़ने शुरू हुई है। बता सकती है क्यों? अरे माँ भले ही हमें कुछ नहीं कह रही, पर माँ की आंखें सब बोलती है। चलिए अच्छा है, कम से कम आपसे कोई उम्मीद तो नहीं रखूंगा। वैसे भी जब इंसान का लालच पूरा हो जाता है तो रिश्ते उसके लिए बेमानी ही हो जाते हैं। तो अब आप भी यहाँ कभी मत आइएगा, इस घर के दरवाजे आपके लिए हमेशा के लिए बंद हो गए। इतना कहकर विकास ने फोन रख दिया। करीब एक हफ्ते बाद सुनंदा जी दुनिया से चली गई। वो अपनी बहू को।
ढेर सारा आशीर्वाद देती गई और जाते जाते बेटे से बोली, अगले जन्म में भी तुम ही मेरे कोख से जन्म लेना, बस भगवान मुझे रेखा जैसी बेटी ना दे जो बस लालच के लिए रिश्ते को याद करती है। रेखा के आने से पहले ही सुनंदा जी के अंतिम संस्कार की तैयारी शुरू कर दी गई। श्रुति ने जब विकास से कहा तो विकास बोला, जिस बेटी को मरती हुई माँ की चिंता नहीं थी उसे उसके अंतिम संस्कार में शामिल होने का भी कोई अधिकार नहीं है। दुनिया क्या सोचती है हमें इससे कोई मतलब नहीं, पर मेरी मरती हुई माँ को मेरी बहन ने बहुत दुख दिया है। अब उसके लिए इस घर में और हमारे दिल में कोई जगह नहीं है। और हाँ, खबर भिजवा दो किसी से कि वो यहाँ भी ना आए। एक वो दिन था और एक आज का दिन है। रेखा के लिए मायके के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए गए और जैसा मनीषा का स्वभाव था, आगे चलकर वो रेखा की एक बात नहीं सुनती थी। तब जाकर रेखा को एहसास हुआ कि उसकी माँ सच कहती थी कि पैसों से बढ़कर रिश्ते को समय देना चाहिए, क्योंकि वक्त और इंसान एक बार चला जाए तो वो लौट कर नहीं आता। दोस्तों, इस स्टोरी को लेकर आपकी क्या राय है नीचे comment करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।